नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारा व्यवहार और हमारी आदतें ही हमारे जीवन की दशा और दिशा को निर्धारित करती है। वास्तुशास्त्र और ज्योतिष शास्त्र में व्यक्ति के व्यवहार, आचरण और आदतों का उसके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसका भी विस्तार पूर्वक वर्णन किया गया है। हमारी आदतों का हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार हमारी आदतें भी हमारा जीवन अच्छा या बुरा बनाने में अहम भूमिका निभाती है। एक और जहां हमारी कुछ आदतें बहुत अच्छी होती है, जो हमारा जीवन सुखमय बनाती है, वही दूसरी ओर अनजाने में ही मगर हम कुछ ऐसी आदतें भी पाल लेते हैं जिनका बुरा और नकारात्मक प्रभाव हमारे जीवन को गलत दिशा में ले जाता है। दोस्तों, रोजमर्रा के जीवन की छोटी छोटी ऐसी कई बातें होती है जिन्हें हम छोटा समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। आप शायद नहीं जानते होंगे, परंतु सजीव के साथ ही निर्जीव चीजें और उनकी ओर देखने का हमारा दृष्टिकोण भी हमारे जीवन की परिस्थितियों को निर्धारित करता है। दोस्तों, कुछ गलतियां हम करते हैं। हमारे जूते चप्पल हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है यह हम सभी जानते हैं। उनके रखरखाव को लेकर भी हम कई गलतियां करते हैं और अपना जीवन दुखी कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं कि जूते और चप्पल से संबंधित ऐसी कौन सी आदतें हैं जो हमें कष्ट देती है और जिन्हें हमें तुरंत ही बदल लेना चाहिए। सबसे पहले तो अपने घर में जूते और चप्पल को भूलकर भी पूर्व, उत्तर, ईशान्य और अग्नेय दिशा में ना रखें, क्योंकि पूर्व दिशा सूर्य और इंद्र भगवान की होती है। इस दिशा में जूते चप्पल रखने से वास्तुदोष होता है और सूर्य जो कि प्रगति का प्रतीक है, ऐसा करने से हमारी प्रगति में बाधा उत्पन्न हो जाती है। उत्तर दिशा धन के देवता कुबेर की होती है। ईशान कोण में अधिकतर सभी लोग अपना मंदिर रखते हैं, अतः यहाँ पर चप्पल जूते रखने से ईश्वर का अपमान होता है। चौथी दिशा है आग्नेय दिशा, जिसमें हमारा रसोई घर होता है, अतः वहां भी चप्पल जूते ना रखे। चप्पल जूते हमेशा ही पश्चिम या दक्षिण दिशा में रखने चाहिए। घर के बीचों बीच भी चप्पल जूते ना रखे। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि पैरों का संबंध पृथ्वी तत्व से होता है, अतः आप जब भी बाहर से आते हैं तो बाहर के चप्पल जूते को घर के बाहर ही उतारे, उन्हें कभी भी घर के अंदर ना लाए। इसके पीछे धार्मिक और वैज्ञानिक दोनों ही कारण है। धार्मिक मान्यता के अनुसार हमारे घरों में देवी देवताओं का वास होता है और जिस तरह से आप मंदिर में जूते चप्पल पहनकर अंदर नहीं जाते हैं, उसी तरह अपने घर को भी मंदिर समझे और घर के अंदर जूते चप्पल ना ले जाए। हमें घर की पवित्रता को बनाए रखने के लिए जूते चप्पल पहनकर घर में नहीं जाना चाहिए। इसका वैज्ञानिक कारण ये भी है कि हमारे जूते चप्पल में लगी भारी धूल और कीटाणु इत्यादि घर के अंदर आकर गंदगी और बीमारियां फैलाते हैं। घर के मुख्य द्वार पर कभी भी जूते या चप्पल का ढेर ना लगाए, उन्हें स्टैंड पर तरीके से रखे। चप्पल जूते का स्टैंड कभी भी पूजा घर की दीवार को सटाकर ना रखे।
जूते चप्पल कभी भी तितर बितर करके ना रखे, बल्कि अच्छे से जमा करके रखना चाहिए। इधर उधर पड़े हुए जूते चप्पल देखने में तो खराब लगते ही है, साथ ही घर में नकारात्मकता भी फैलाते हैं। अपने पलंग या अलमारी के नीचे या ऊपर कभी भी जूते चप्पल ना रखे। टूटे या फटे हुए जूते चप्पल ना तो घर में रखे और ना ही कभी पहने। किसी भी शुभ कार्य के लिए जाने से पहले काले रंग के जूते पहनकर जाए। काला रंग शनि का होता है और पैरों को भी शनि का कारक माना जाता है। किसी भी मृत व्यक्ति के जूते चप्पल ना पहने, इससे घर की सुख शांति पर असर पड़ता है। तो दोस्तों, ये थी वो महत्वपूर्ण बातें जो वास्तुशास्त्र में जूते चप्पल से जुड़ी बताई गई है। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।